अब सबको नमस्कार स्री नारायन धर्वसंगम ट्रस्ट के अध्यक्ष स्वामी सच्चिदानन जी जनरल सक्रेटरी स्वामी रुतंबरानन्द जी केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे साथ ही केरल की धर्थी के हिसंतान स्री वी मुरली धर्ण जी राजी वी चंद्रशेकर जी स्री नारायन गुरु धर्म संगम ट्रस्ट के अन्य सभी पदाजिकारिगान देश विदेश से आए सभी सधानुगन देवी और सज्जनो जब संतों के चरण मेरे घर में आया जए एक प्रकार से आप कलपना नहीं कर सकते हैं अजरी कितना आनंद की पल है यह एला प्रियपट्थ मलियाली गल्कुम अंडे बनी तमाया नवश्कारम भाळतिंडे आध्यात्मीक चैतन्यमा स्री नारायन गुरु देवन अध्यहतिंडे जन्मत्ताल धन्यमागपट्ट पुन्यभुमी आन केरलम संतों की क्रपा और स्री नारायन गुरु के आश्रिवाद से मुझे पहले भी आप सब के बीच आने का अवसर मिला है शिवगिरी आकर के आप सब के आश्रिवाद लेने का सौभाग्य मिला है और मैं जब भी वहां आया उस अध्यात्मीक भूमी की उरजा को हमेशा अनुभव किया मुझे खुशी है कि आज शिवगिरी तिर्थ उत्सों में और ब्रह्म विद्यालयम के गोल्डन जुबिली के आयोजल में भी मुझे सामिल होने का आप समने पुन्य कारे करने का अवसर दिया है मैं नहीं जानता हूं कि आप लोगों से बेरा नाता किस प्रकार का है लेकिन कभी-कभी मैं अनुभव करता हूं और उस बात को मैं कभी भूल नहीं सकता हूं जब केदार नाज्जी में बहुत बड़ा हाथ्षा हुआ देश भर के यात्री जीवन और मृत्यू के बच्च में जूज रहे थे उत्राखंड में और केंद्र में कॉंग्रेस सरकार थी और केरल के ही स्रमा इंटोनी रक्षा मंत्री थे इन सब के बावजुद भी मुझे एमदाबाद में मैं मुख्यमंत्री गुजरात में शिवगीरी मड़ से मुझे फोन आया कि हमारे सारे संत फस गए हैं उनका कोई संपर्क नहीं हो पा रहा है वो कहा है क्या स्थिती है कुछ पता नहीं चल रहा है मोदी जी ये काम आपको करना है मैं आज भी सोच नहीं पाता हूँ कि इतनी बड़ी-बड़ी सरकारे होने के बावजुद भी शिवगीरी मड़ ने इस काम के लिए मुझे आदेश किया और ये गुरु महराज की कुरपा रही कि गुजरात में मेरे पास उतने तो संसादर नहीं थे फिर भी मुझे उस पुण्य कारे का सेवा का मोका मिला और सभी संतों को सुख रूप में वापिस ले आ पाया और शिवगीरी मर्थ महचा पाया उस फोन कोन से ही मेरे लिए सच मुझ में वो रिदे को छूने वाली घटना थी कि ऐसा क्या गुरु महराज का अशिरवाद होगा कि इस पवित्र कारे के लिए आपने मुझे चुना आज ये भी सुभवशद है कि इस अवसर में मुझे आपके साथ जूने का मोका मिला है तिर्थदानम की नम्बे सालों की यात्रा और ब्रम्ब विद्यालयम की गोल्डन जुबिली ये केवल एक संस्ता की यात्रा नहीं है ये भारत के उस विचार की भी अमर यात्रा है जो अलग-अलग कालखन में अलग-अलग माध्यमों के जरिये आगे बढ़ता रहा है भारत के दर्शन को जीवन्त मनाय रखने में भारत के इस अध्यात्मिक और विज्ञानिक विकास यात्रा में केरल नारके ने हमेशां एहम योगदान निभाया है और जरुरत प्रणने पर नेत्रुत्व भी किया है वर्कला को तो सदियों से दक्षिन की काशी कहा जाता है काशी चाहे उत्तर में हो या दक्षिन में वारा नसी में शीवकी नगरी हो या वर्कला में शीवगिरी भारत की उर्जा का हर केंद्र हम सभी भारतियों के जीवन में विशे स्थान रखता है यह स्थान केवल तिर्थ भर नहीं है यह आस्था के केंद्र भर नहीं है यह एक भारत स्थ भारत की भावना को एक प्रकार से उसका जागरित प्रतिष्ठान है मैं इस अवसर पर स्थी नारायन धर्म संगम ट्रश को स्वामी सच्चिदानन जी को स्वामी रुतंबरानन जी को और स्वामी गुर्प साज जी को रदे से बहुत बहुत बधाई देता हूं तिर्शदानम और ब्रह्म विध्यालयम की स्वर्णी म्यात्रा में इस आयोजन में लाखों करोडों अन्युआईयों की अनंत आस्था और अथियक परिश्टम भी शामील है मैं सरी नारायन गुरु के सभी अन्युआईयों को सभी स्वर्धानुओं को भी हार दिख सुपकामनाई देता हूं अब सभी संतों और पुन्य आत्माओं के बीश आज जब मैं बात कर रहा हूं तब भारत की विशेशता ये है कि जब भी समाज की चेत्रां कमजोर होने लगती है अंदकार बढ़ता है तब कोई न कोई महान आत्मा एक नए प्रकास के साथ सामने आ जाती है दुनिया के कई देश कई सभ्यताएं जब अपने धर्म से भटकी तो वहां अध्यात्म की जगह भौतिकबाद ने ले लिए खाली तो रहता नहीं है भौतिकबाद ने भर दिया लेकिन भारत कुछ अलग है भारत के रुशियों भारत के मुनियों भारत के संत भारत के गुरुव ने हमेशा विचारों और व्यवारों मैं निरंतर सोधन किया और सम्वर्धन भी किया श्री नारायन गुरु ने आधुजिनिक्ता की बात की लेकिन साथ ही उन्होंने भारतिय संस्कृति और मुल्यों को सम्रुद्ध भी करने का निरंतर काम किया उन्होंने शिक्षा और विज्ञान की बात बताई है लेकिन साथ ही धर्म और आस्ता की हमारी हजारों साल पुरानी परंप्रा को आध गवरों बढ़ाने में कभी पीछे नहीं रहे हैं यहां शिविगिरी तिर्थ के जरिये वैज्ञानी चिंतन की नई धारा भी निकलती है और शार्दामठ में मा सरस्वती की आराधना भी होती है नारायन गुरुजी ने धर्म को शोधित किया परिमार्जीत किया समयानुकुल परिवर्तन किया काल बाह ये चीजों को छोड़ा उन्होंने रुटियों और बुराईयों के खिलाब अभ्यान चलाया और भारत को उसके यथारत से परिचित करवाया और वो काड़खन से सामान नहीं था रुडियों के खिलाब खड़ा होना ये चोटा मोटा काम नहीं था आज हम इसकी कलपना नहीं कर सकते हैं लेकिन वो नारायन गुरुजी ने करते कि दिखाया उन्होंने जातिवात के नाम पर चल रहे उंच नीच भेदभाव के खिलाब तार्किक और कि उसी प्रेणा को लेकर देश, गरीबों, दलीतों, पिछडों की सेवा कर रहा है, उन्हें उनके हक का जो मिलना चाहिए, उनको जो अधिकार मिलना चाहिए, उसको उन अधिकारों को देना ये हमारी प्रात्विक्ता रहा है, और इसलिए आज़ देश सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ आगे बढ़ रहा है, साथियों, स्री नारायन गुरुजी, आध्यात्मिक चेतना के तो हम स्थेही थे, आध्यात्मिक प्रयना के प्रकाश पुंजी थे, लेकिन ये भी उतना ही सत्य हैं, कि स्री नारायन गुरुजी, समाज सुधाकर रगभी, विचारग भी, और युग द्रश्टा भी थे, वो अपने समय से कहीं आगे की सोच रखते थे, वो बहुत दूर का देख पाती थे, इसकी वज़े से, आप कल्पना कर सकते हैं, गुरुदेव रविर्रा टगोर, एक रेडिकल थिंकर, के साथ ही, एक प्रेक्टिकल रिफॉर्मर भी थे, वो कहते थे, कि हम यहाँ जबरन बहस करके जीतने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि हम यहाँ जानने के लिए, सीखने के लिए आए हैं, वो जानते थे, कि समाज को बाद विबाद में उल्जा कर नहीं सुधार आजा सकता, समाज में सुधार आता है, जब लोगों के साथ काम किया जाए, उनकी भावनाओं को समझा जाए, और लोगों को अपनी भावनाएं समझाई जाए, जिस पल हम किसी से बहस करने लग जाते हैं, तो उसी पल सामने वाला व्यक्ति अपने पक्ष के लिए तर्क, वितर्क, कुतर्क साब खोज करके परोस देता है, लेकिन जैसे ही हम किसी को समझना शुरू कर देते हैं, सामने वाला व्यक्ति हमें समझना शुरू कर देता है। नारायन गुरुजी ने भी इसी परंपरा का इसी मर्यादा का हमेशा पानज किया। वो दूसरों की भावनाओं को समझते थे और फिर अपनी बात समझाने का प्रयास करते थे। वो समाज में उस वातावन को निर्मान करते से कि समाज खुद ही सही तरकों के साथ अपने आप सुधार की प्रक्रिया में जूट जाता था। जब हम समाज में सुधार के इस मार्क पर चलते हैं तो फिर समाज में स्वयम सुधार की एक सक्ति भी जागरूत हो जाती है। अब जैसे हमारी सरकार ने बेटी बेचाओ बेटी पढ़ाओ अभ्यान शुरू किया। कानुन तो पहले भी थे लेकिन बेटीों की संख्या में सुधार हाली के कुछ वर्तवा में हो पाया है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमारी सरकार ने समाज को सही बात के लिए प्रेरित किया। सही बातावरन तयार किया। लोगों को भी जब लगा कि सरकार सही कर रही हैं तो स्थीतियों में तेजी से सुधार भी आने लग जाता है। और सच्चे अर्थ में सबका प्रयास उसकी फल नजराते हैं। समाज में सुधार का यही तरीका है। और यह बारगा हम जितना स्री नाराइन गुरु को पढ़ते हैं, सीखते हैं, उनको समझते हैं, उतना ही वो स्पष्ट होता चला जाता है। स्री नाराइन गुरु ने हमें मंत्र दिया था, अवरू जाती, अवरू मथम, अवरू देवं मनुशाओं। उन्होंने वन कास्ट, वन रिलिजिन, वन गौड इसका आवान किया था। अगर हम नाराइन गुरु जी के इस आवान को बहुत गुरता से समझें, इसके भीतर चिपे संदेश को समझें, तो पाएंगे कि उनके इस संदेश से आत्म निर्भर भारत का भी मार्ग बनता है। हम सभी की एकी जाती है भारतियता, हम सभी का एकी धर्म है सेवा धर्म, अपने कर्तवियों का पानन, हम सभी का एकी इश्वर है भारत मा के 130 करोड से अधिक संदान। स्री नारायन गुरुजी का वन कास, वन रिलिजन, वन गड़ आवान हमारी राष्ट भक्ति की भावना को एक आध्यात्मिक उंचाई देता है। हमारी राष्ट भक्ति शक्ति का प्रदर्शन नहीं, बलकि हमारी राष्ट भक्ति मा भारती की आराधना, कोटी कोटी देश वास्यों की सेवा साधना है। हम इस बात को समझते हुई आगे बढ़े, स्री नारायन गुरुजी के संदेश का पालन करे, तो दुनिया की कोई भी शक्ति हम भारतियों में मदभेज पादा नहीं कर सकती। और ये हम सब जानते हैं कि एक जूट हुए भारतियों के लिए दुनिया का कोई भी लक्ष असंबव नहीं है। साथियों, नारायन गुरु ने तिर्थ दारम दानम की परंपरा को आजादी के पहले शुरू किया था। देज भी इस समय अपनी आजादी के 45 साल का अमृत्त महोत्सों मना रहा है। ऐसे समय में हमें ये भी याद रखना चाहिए कि हमारा स्वातंत्र संग्राम, केवल, विरोध प्रदर्शन और राजनिती ग्रणनितिया तकी सिमित नहीं था। ये गुलामी की बेडियों को तेवने की लड़ाई तो थी, लेकिन साथ ही एक आजाद देश के रूप में हम होंगे, कैसे होंगे, इसका विचार भी साथ-साथ चलता था। क्योंकि हम किस चीज के खिलाब है, केवल यही महत्वपुन नहीं होता। हम किस सोच के किस विचार के लिए एक साथ है, ये भी कहीं जादा महत्वपुन होता है। इसलिए हमारे स्वाधिंत रात संगराम से इतने महान विचारों की परंपरा चल पड़ी। हर कालखन में नए विचारक मिले। भारत के लिए इतनी संकल पनाए, इतने सपने एक साथ खड़े हुए। देश के अलग-अलग हिस्सों से नेता और महान लोग एक दूसरे से मिलते थे, एक दूसरे से सिखते थे। हाज टेक्नलोजी के जमाने में हमें ये सब बड़ा आसान लग सकता है। लेकिन उस दोर में ये सुविधाएं ये सोशल मीडिया और मोबाइल के जमाने हां नहीं था उसमाए। लेकिन फिर भी ये जननायक, ये नेता एक साथ मिलकर मन्थन करते थे, आधुनिक भारत की रुपरेखा कहिचते थे। आप देखिया है, 1922 में देश के पूर्वी भाग से गुरुदेव रभिन्रना ट्यगोर यहां दक्षिण में आकर नारायन गुरु से मिलते हैं। तब गुरु से मिलने बाद गुरुदेव ने कहा था, कि मैंने आज तक नारायन गुरु से महान आध्यात्मिक व्यक्तित्व नहीं देखा है। 1925 मात्मा गांदी गुजरात से साबरमती के तड़ से देश के पस्चिमी हिस्से से चलकर यहां आते हैं। स्री नारायन गुरु से मिलते हैं। उनके साथ हुई चर्चा ने गांदी जी को काफी गहराई तक प्रभावित किया था। स्वामी विवेकन स्वयम नारायन गुरु से मिलने पहुँच गए थे। ऐसी कितनी ही महान विभूतियां नारायन गुरु के चरणों में बैठ करके सत्तसंग किया करती थी। कितने विचार मंतन होते थे। ये विचार सैंकडो सालों की गुलामी के बाद एक राष्ट के रूप में भारत के पुनन निर्मान के बीच की तरह थे। ऐसे कितने ही सामाजिक राजनितिक और अध्याद्विक लोक एक साथ आए। उन्होंने देश में चेतना जगाई देश को प्रेणा दी देश को दिशा देने का काम किया। आज हम जो भारत देख रहे हैं, आज आधिक इन 75 सारों के जिस आत्रा को हमने देखा है, यह उन्ही बाहापुरुशों के मन्थन चिंतन विचारों का परड़ाम है, जो आज फल स्वरूफ हमारे सामने है। साथियों, आज हादी के हमारे मनीशों ने जो मार्ग दिखाया था, आज भारत उन लक्षों के करीब पहुँच रहा है। अब हमें नए लक्ष गड़ने हैं, नए संकल्प लेने हैं, आज से 25 साल बात देश अपनी आजहादी के 100 साल मनाएगा। और 10 साल बात हम 33 दानम के 100 सालों की यात्रा भी उसका भी उत्सम मनाएगे। इन 100 सालों की यात्रा में हमारी उपलब्दियां वैश्विक होनी चाहिए, और उसके लिए हमारा वीजन भी वैश्विक होना चाहिए। भाई और भनों, आज विश्व के सामने अनेक साजी चुनोतियां हैं, साजे संकट है। कोरोना महमारी के समय इसकी एक जलग हमने देखी है। मानवता के सामने खड़े भविश के प्रस्टों का उत्तर भारत के अनुभावों और भारत की सांस्कुर्दिक सामर्त से ही निकल सकता है। इसमें हमारे आध्यात्मिक गुरू, इस महान परंपरा को एक बहुत बड़ी भूमी का निभानी है। और प्रयासों में हमारी नई पीड़ी को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मुझे पूरा विश्वास है कि शिवगेरी तिरसदानम की ये आत्रा ऐसे ही निरतर चलती रहेगी। कल्यान और एक्ता के प्रतीक और गतिशिल्ता की प्रतीक तीर से आत्राएं भारत को उनके गंतव्य तक पहुंचाने का एक ससक्त माज्यम बनेगी। इसी भावना के साथ मैं फिर एक बार आप सब यहां पधारें में रिदे से आपका आभारी हूं और मुझे विश्वास है कि हम सब मिलकर के जो सपने जो संकल्प आपने लिए हैं मुझे एक सत्संगी के रूप एक भक्त के रूप आपके इन संकल्पों के साथ जुड़ना मेरा आहो भाग्य होगा मेरे लिए गवरव होगा मैं फिर एक बार आप सब का स्वागत करते हुए आप सब का धन्यवाद करता हूं